France जल रहा है फिर से। जैसे कुछ सालों पहले अमेरिका में पुलिस ने जॉर्ज फ्लॉयड को ब्रूटली मारा था, वैसे ही कुछ फ्रांस में भी हुआ।
France is burning again.
Where the riots are rocking France after the police killing of a 17-year-old.
Protesters are torching vehicles.
Hundreds of cars set on fire.
Police ने एक 17 साल के लड़के को मारा और प्रोटेस्ट शुरू हो गए। प्रोटेस्ट राइट्स में कब बदल गए पता ही नहीं चला। स्कूल्स जल रहे हैं, पुलिस स्टेशन जल रहे हैं, टाउन हॉल्स जल रहे हैं, दुकानें लूटी जा रही हैं। अब तक 1000 से ज्यादा लोगों को अरेस्ट हो चुकी है। जस्ट 2 हफ्ते पहले हम पेरिस में थे, सब ओके चल रहा था और अब वही सेम शहर कुछ ऐसा दिखता है। ये प्रोटेस्ट की आग सिर्फ फ्रांस में ही नहीं, बेल्जियम, जर्मनी और यूके जैसे देशों में भी फैल चुकी है। हो क्या रहा है, कैसे वेस्टर्न प्रोटेस्ट कल्चर वहां के लिए डेंजरस बन रहा है, भारत को इससे क्या सीखने की जरूरत है और इससे हमें क्या फर्क पड़ता है, आइए जानते हैं आज के इस वीडियो में। हम देश विदेश की इंपॉर्टेंट बातें एक आसान भाषा में आपके सामने लाते हैं। अगर आपको हमारा काम अच्छा लगता है तो प्लीज चैनल को फॉलो या सब्सक्राइब करना ना भूलिए। ये आपके लिए तो फ्री है, लेकिन इससे हमारी बहुत हेल्प होती है। चैप्टर 1, एग्जैक्टली क्या हुआ। nahel m एक अल्जीरियन और मोरक्कन डिसेंट का 17 साल का लड़का था जो एज ए डिलीवरी बॉय काम करता था। नैंटेर एक पेरिस का सबर्ब है जहां नाहेल एक येलो मर्सिडीज बस लेन में चला रहा था। आपको बता दें कि फ्रांस में बसेस के लिए एक डेडिकेटेड लेन होती है जहां दूसरी कार्स को जाना अलाउड नहीं होता। ये लेन्स खाली होती है और जिन्हें रूल्स तोड़ने हैं वो जानबूझकर इन बस लेन्स में घुसते हैं। ऐसे ही एक बस लेन में 2 पुलिस ऑफिसर्स ने नाहेल की गाड़ी को देखा और उसे रोकने के लिए कहा, लेकिन वो रुका नहीं। पुलिस ने कुछ मिनटों के लिए उसका पीछा किया और ट्रैफिक में उसे गाड़ी रोकनी ही पड़ी। पुलिस ने नोटिस किया कि नंबर प्लेट एक पोलिश नंबर प्लेट थी। फिर पुलिस ऑफिसर और नाहेल के बीच कुछ बातें हुई, लेकिन नाहेल रुकने के लिए रेडी नहीं था। पुलिस ऑफिसर ने उसे डराने के लिए उस पर गन पॉइंट की। गन देखकर नाहेल ने जोर से एक्सेलरेट किया और तभी पुलिस ने गोली चलाई। इस गोली से नाहेल की मौत हो गई। अब यहाँ 2 नैरेटिव्स बनते हैं। पुलिस कहते हैं कि वार्निंग देने के बाद भी नाहेल रुका नहीं और उन्हें लगा कि ये किसी पेडेस्ट्रियन पर गाड़ी चला देगा, किसी को एक्चुअली अपनी गाड़ी से मार देगा, तो उन्होंने उस पर गोली चलाई। लेकिन आई विटनेसेस कहते हैं कि पुलिस ने उसे पहले मारना स्टार्ट किया और फिर उसका पैर ब्रेक से उठ गया और फिर गाड़ी आगे चली गई। नोट करने जैसी बात यह है कि नाहेल का कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं था, लेकिन उसे ऐसे पुलिस चेक्स इवेड करने की आदत थी और इसके लिए उसे पहले जुवेनाइल कोर्ट के सामने खड़ा भी किया गया था। ट्रैफिक रूल्स को फॉलो करना हर सिटीजन की जिम्मेदारी होती है, लेकिन ट्रैफिक रूल ब्रेक करने पर किसी पुलिस ने सीधा गोली चला देना, वो भी किसी वार्निंग शॉट के बगैर, कितना सही है? प्रोसिक्यूटर पास्कल प्राशे कहते हैं कि किसी भी पुलिस ऑफिसर को वेपन फायर करने से पहले कंडीशंस क्या हैं ये देखना पड़ता है। कोई स्पेसिफिक क्राइटेरिया मीट होने पर ही वो गोली चला सकते हैं और ये क्राइटेरिया फुलफिल नहीं हुआ था। एज अ रिजल्ट जिस ऑफिसर ने गोली चलाई उसे हिरासत में ले लिया गया। उस पर होमिसाइड यानी मर्डर की इन्वेस्टिगेशन भी होगी। आपको क्या लगता है हमें कमेंट्स में बताइए। चैप्टर 2, वायलेंट प्रोटेस्ट का सच। ये हुआ इंसिडेंट जो एक्चुअली काफी ट्रेजिक था। नहल ने गलती की थी, लेकिन उसकी गलती इतनी बड़ी नहीं थी कि उसे मार दिया जाए। लेकिन इस बात से नेशनल आउटरीच क्यों हो रहा है और ये आउटरीच वायलेंट क्यों हो रहा है? अब सिचुएशन ऐसी है कि प्रोटेस्टर्स सिर्फ प्रोटेस्टर्स नहीं रहे, उन्होंने राइट्स का वायलेंट रूप ले लिया। पूरे फ्रांस में 45,000 से ज्यादा पुलिस राइट्स को कंट्रोल करने में लगे हुए हैं और इन वायलेंट प्रोटेस्ट में 12 साल के बच्चे भी पार्टिसिपेट कर रहे हैं। लेकिन नहल की दादी कह रही है कि इस इंसिडेंट्स को यूज करके फ्रांस में वायलेंस और रायट हो रहा है, इसका नहल की डेथ से कोई रिलेशन नहीं है। ये एक ट्रेजिक इंसिडेंस, एक नेशनल ट्रेजेडी बनने का रीजन है इमिग्रेंट्स और रेसिज्म। ये समझना इंपॉर्टेंट है कि विक्टिम अल्जीरियन और मोरक्कन मुस्लिम था। ये दो देश फ्रांस की कॉलोनीज हुआ करती थी और आज कई सारे इमिग्रेंट्स यहाँ से फ्रांस में आते हैं। फ्रांस एक सुंदर देश है but with an ugly past. जैसे ब्रिटिशों ने भारत को एक कॉलोनी बनाया, वैसे ही फ्रांस ने अफ्रीका में कई कॉलोनीज बनाई थी। अब 21वीं सदी में कई सरकारें उनके पास में की गई गलतियां सुधारने के लिए इमिग्रेंट्स को welcome करते हैं। इनमें से कई इमिग्रेंट्स अफ्रीकन और अरब देशों से आते हैं, जिनका कल्चर फ्रांस के कल्चर से बहुत अलग होता है। दूसरे वर्ल्ड वॉर के बाद फ्रांस ने अपने बॉर्डर्स ओपन किए और कई देशों से इमिग्रेंट्स को अंदर लेना स्टार्ट किया। आज फ्रांस का 10% पॉपुलेशन एक इमिग्रेंट पॉपुलेशन है। 2020 में एक स्टडी किया गया जिसमें पता चला कि फ्रांस में 5 लाख इलीगल इमिग्रेंट्स हैं। फ्रांस के राइट विंग एक्टिविस्ट मानते हैं कि इमिग्रेशन की वजह से फ्रेंच कल्चर डिस्ट्रॉय हो रहा है, क्योंकि बाहर से आने वाले लोग फ्रांस में इंटीग्रेट नहीं होते। वो खुद का कल्चर फ्रांस में लाता है और इससे क्राइम और क्लैशेस बढ़ते हैं। On the other hand immigrants कहते हैं कि वो रेशियल टारगेटिंग के शिकार होते हैं। रेशियल टारगेटिंग यानी किसी इंसान के रिलीजन या स्किन के कलर की वजह से उससे डिस्क्रिमिनेट करना। ये चार्ट देखिए, यहाँ साफ पता चलता है कि अगर कोई इंसान अरब या अफ्रीकन ओरिजिन का है तो फ्रेंच पुलिस उसे बार बार रोकती है। इमिग्रेशन एक कॉन्ट्रोवर्शियल सब्जेक्ट है जिसके बारे में हम एक डिटेल्ड वीडियो जरूर बनाएंगे। ऊपर ऊपर से देखने पर लगता है कि ये सारा वायलेंस नहल को सपोर्ट करने के लिए हो रहा, लेकिन सोचने जैसी बात है, अगर पुलिस ऑफिसर को ऑलरेडी हिरासत में ले लिया है तो अब वायलेंस की क्या जरूरत। मोर इंपॉर्टेंटली, इतने सारे वायलेंट लोगों को कौन उकसा रहा है, कौन मोबिलाइज कर रहा है? The reason is political. Shocking बात यह है कि जिस लड़के को पुलिस ने मारा उसके लिए भी फंड रेजर शुरू हुआ और जिस पुलिस ने उसे मारा उसके लिए भी। जहां नहल के फैमिली के लिए कुछ $220,000 जमा हुए हैं, उस अननेम्ड पुलिस ऑफिसर के सपोर्ट में $1 मिलियन लोगों ने डोनेट किए। यानी जैसे प्रोटेस्ट करने वाले लोग हैं वैसे ही मर्डर को सपोर्ट करने वाले भी लोग हैं, and that is shocking. Chapter 3, the protest culture. Now जब हम एक इंसिडेंस को एक लार्जर कॉन्टेक्स्ट में देखते हैं तब उसकी गहराई समझ पाते हैं। थोड़ा रिवाइंड करते हैं। 2005 में भी फ्रांस में ऐसे ही रायट्स हुए और तभी फ्रांस को इमरजेंसी अनाउंस करनी पड़ी।
सिचुएशन इतनी आउट ऑफ कंट्रोल हो चुकी थी। उस समय भी विक्टिम्स इमिग्रेंट्स थे और प्रोटेस्ट करने वाले लोग भी। अब फ्रांस में नए इमिग्रेशन लॉज आ रहे हैं। इनका ऑब्जेक्टिव है controlling immigration while improving integration. इनमें कई सारे ऐसे पॉइंट्स हैं जो इलीगल इमिग्रेंट्स को कुछ राइट्स देते हैं, लेकिन कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो उन्हें अच्छे नहीं लगते। उनमें से एक पॉइंट है डिपोर्टेशन। पहले इमिग्रेंट्स को डिपोर्ट करने की प्रोसेस लंबी हुआ करती थी और इलीगल इमिग्रेंट्स को 12 चांसेस मिलते थे अपील करने के लिए। अब ये चांसेस घटाकर 4 चांसेस कर दिए। पॉलिटिकल एक्सपर्ट्स मानते हैं कि इमिग्रेंट्स शायद इस डिसीजन से नाराज हैं और नहल का मर्डर बस एक बहाना है, उन्हें अपना गुस्सा रायट्स के थ्रू निकालना है। ये बिल फ्रांस की सरकार को ताकत देता है, एक अथॉरिटी देता है, जिससे वो डिसाइड कर सकते हैं कि उन्हें किस तरह के लोग अपने देश में चाहिए एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली उन्हें किस तरह के लोग अपने देश में नहीं चाहिए। फ्रांस में एक सिस्टम है जिसे कहते हैं इंटीग्रेशन कॉन्ट्रैक्ट। अगर किसी फॉरेनर को लॉन्ग टाइम के लिए फ्रांस में रहना है तो उसे फ्रेंच तौर तरीके सीखने पड़ते हैं, फ्रेंच वैल्यूज सीखने पड़ते हैं, फ्रेंच कल्चर में मिक्स होना सीखना पड़ता है। इनमें कुछ सोशली इंपॉर्टेंट चीजें भी सिखाई जाती हैं, जैसे French national health care system का लाभ कैसे उठाए, जो एक इमिग्रेंट के लिए काफी हेल्पफुल होती है। कई सारी ऐसी कल्चरल चीजें होती हैं जो इमिग्रेंट के नेटिव देश में तो ओके हो सकती हैं, लेकिन फ्रांस में ओके नहीं। एक इमिग्रेंट को फ्रांस के वैल्यूज की रिस्पेक्ट करनी पड़ती है। हर साल अराउंड 1 लाख लोग ऐसे क्लासेस लेते हैं। ऐसा ही सिमिलर सिस्टम जर्मनी और स्विट्जरलैंड जैसे देशों में भी होता है और ये काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब कोई इंसान किसी दूसरे देश शिफ्ट होता है तो उसे अपने वैल्यूज छोड़कर कुछ नए वैल्यूज एक्सेप्ट करने ही पड़ते हैं। लॉ ऑफ the land सबसे इंपॉर्टेंट होता है, फिर वो लॉ उनके रिलीजन से कॉन्ट्राडिक्ट ही क्यों ना करे। Chapter 4, lessons for India. हम भारत में यूरोप से मीलों दूर, तो हमें इस पूरे इंसिडेंट से क्या फर्क पड़ता है? फर्क इसीलिए पड़ता है क्योंकि जैसे फ्रांस के समाज में बदलाव की जरूरत है, वैसे ही भारत के समाज में भी कुछ बदलाव की जरूरत है। ये बदलाव लाने के लिए कुछ कंट्रोवर्शियल डिसीजंस लेने होंगे, कुछ नए लॉज लाने होंगे और इन नए लॉज की वजह से कुछ लोग नाराज जरूर होंगे। जैसे फ्रांस में एक प्रोटेस्ट कल्चर है, वैसे ही भारत में भी एक प्रोटेस्ट कल्चर है। हम सब एक डेमोक्रेसी में रहते हैं और हर लोकतंत्र में पीसफुल प्रोटेस्ट का एक स्थान है। फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन हम सबके पास होना चाहिए, लेकिन एक प्रोटेस्ट तभी होता है जब तक वो पीसफुल रहे, नहीं तो वो रायट बन जाता है। और रायट में पार्टिसिपेट करने वाला एक इंसान एक प्रोटेस्टर नहीं, एक क्रिमिनल होता है। हमारा संविधान कहता है कि भारत को UCC यानी यूनिफॉर्म सिविल कोड की जरूरत है, लेकिन UCC का नाम सुनते ही समाज के कुछ लोग गुस्सा हो जाते और बातें डिस्कशन तक पहुंचती ही नहीं। एक सेक्युलर देश सेक्युलर तभी कहलाया जा सकता है जब उसके सारे नागरिकों को समान अधिकार हो, लेकिन प्रोटेस्ट और रायट्स के डर से किसी भी सरकार ने आज तक UCC लाने की कोशिश भी नहीं की और आगे भी करेंगे या नहीं पता नहीं। एज अ रिजल्ट हमारा देश एक रिफॉर्मिस्ट देश नहीं, एक कंफॉर्मिस्ट देश बन रहा है। जो हो रहा है चलने दो, कुछ भी चेंज करने की कोशिश मत करो। क्या पता कौन कैसे कब ऑफेंड हो जाए और देश को जला दे। हमारा ये एटीट्यूड हमें पीछे खींच रहा है। हमें अगर फ्रांस के इन रायट से कुछ सीखना है तो वो ये कि हर समाज के कुछ रूल्स होते हैं, उन रूल्स को फॉलो करना हर सिटीजन की जिम्मेदारी होती है। अलग अलग कल्चर जब साथ में आते हैं तो क्लैशेस हो सकते हैं, तब लॉ ऑफ the land सबसे ऊपर होना चाहिए। पुलिस में भर्ती होने से पहले हर कैंडिडेट को सेंसिटिविटी ट्रेनिंग देनी चाहिए ताकि उनकी पावर वो अब्यूज ना करे। सरकार को नए लॉज लाते हुए कम्युनिकेशन क्लियर रखना ही होगा, मिसकम्युनिकेशन जानलेवा हो सकता है। प्रोटेस्ट तब तक ही होते हैं जब तक वो पीसफुल रहे। पब्लिक प्रॉपर्टी को डैमेज करने का अधिकार किसी को नहीं। और सबसे इंपॉर्टेंटली, एक गलती आपको दूसरी गलती करने की परमिशन नहीं देती। अगर आपको इस वीडियो का पॉइंट समझा, कुछ नया सीखने मिला तो हमें फॉलो या सब्सक्राइब करना ना भूलिए, क्योंकि हमारे आस पड़ोस में क्या हो रहा है ये जानने से हमारे देश में क्या होना चाहिए एंड मोर इंपॉर्टेंटली क्या नहीं होना चाहिए इसका प्रीव्यू मिलता है। And as we always say, only a fool learns from his own mistakes, a wise man learns from the mistakes of others. और यही इंपॉर्टेंट बात आप तक पहुंचाने से मुझे फर्क पड़ता। हे दोस्तों, thank you so much for watching this video till the end. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वो लाइक बटन प्रेस कीजिए। ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जर्मनी यूरोप का सबसे बड़ा देश है जो आज रिसेशन से गुजर रहा है। इससे भारत को क्या सीखना चाहिए, यहाँ पर देखिए। अमेरिका एक डेट क्राइसिस से गुजर रहा है, उसके बारे में जानने के लिए यहाँ पर क्लिक कीजिए। Thank you so much for watching, क्योंकि आपके सपोर्ट से हमें फर्क पड़ता है।